हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है Harry and welcome back to my channel. आज हम देखने वाले हैं carlinkit के सबसे छोटे Android ai box को, जिसका नाम है T box lite. Android AI box एक डिवाइस होता है जो आपकी गाड़ी की स्क्रीन को पूरी तरह से एक एंड्रॉइड टैबलेट में कन्वर्ट कर देता है। अगर आप मेरे चैनल से पहले से जुड़े हुए हैं तो आपको पता ही होगा कि मैंने ऑलरेडी carlinkit के टी बॉक्स प्लस, मैक्स और टी बॉक्स यूएचडी तीनों को ही रिव्यू किया हुआ है। ये तीनों डिवाइसेस काफी पावरफुल है इस डिवाइस के कंपेरिजन में, और इसी वजह से ये डिवाइस उन तीनों से सबसे सस्ता या अफोर्डेबल भी है, करीब पांच हजार सात सौ रुपए का अगर आप मेरा discount code यूज करते हो तो। आगे बात करते हैं उसके बारे में। और यही नहीं, ये डिवाइस उन सभी गाड़ियों के साथ कंपैटिबल है जिनमें या तो वायर्ड एप्पल CarPlay फंक्शनैलिटी है, या तो वायर्ड Android Auto, या फिर दोनों ही है। मतलब कि अगर आपकी गाड़ी में वायर्ड एप्पल CarPlay का सपोर्ट नहीं भी है और सिर्फ वायर्ड Android Auto का ही सपोर्ट है तो भी ये डिवाइस आपकी गाड़ी में काम कर जाना चाहिए। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के आखिर तक, क्योंकि मेरे पास आप सभी के लिए एक एक्सक्लूसिव discount coupon भी है। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा लें। और अब बिना और देरी करते हुए हम आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। हमेशा की तरह सबसे पहले इसकी डब्बे पे नजर डाल लेते हैं। हमें एक काफी मिलता जुलता सा रेक्टेंगुलर बॉक्स मिलता है यहाँ, जो हमने carlinkit 5.0 के रिव्यू वीडियो में भी देखा था, जिसका दूसरा नाम 2 एयर भी है। यहाँ पे हमें एक कॉम्पैक्ट और छोटा सा व्हाइट बॉक्स मिलता है, जिसके सामने डिवाइस की एक पिक्चर मिल जाती है दोनों साइड्स पे कुछ इन्फॉर्मेशन के साथ, जैसे कि plug and play, online upgrade, wireless Android Auto और वायरलेस एप्पल CarPlay भी। ऊपर और नीचे हमें कुछ नहीं मिलता। पीछे की तरफ हमें इसके यूजर इंटरफेस की एक झलक मिल जाती है, जो हम कुछ ही देर में देखने ही वाले हैं। इसका मॉडल नेम देख सकते हैं हम, जिसे by the way CPC200 T box भी कहा जाता है, और साथ ही में है इसके CPU की डिटेल्स। क्योंकि ये डिवाइस ब्रांड का सबसे अफोर्डेबल Android ai box है, इसके अंदर हमें एंड्रॉइड वर्जन 10 देखने को मिलता है, एक क्वाड कोर प्रोसेसर के साथ, जिससे डिवाइस का कॉस्ट तो कम रहता ही है, लेकिन परफॉर्मेंस भी हमें काफी हद तक अच्छी ही मिलती है। ये वायरलेस एप्पल CarPlay सपोर्ट करता है कम से कम आईफोन 6 iOS वर्जन 10 के फोन्स के साथ, और वायरलेस Android Auto भी कम से कम एंड्रॉइड फोन्स वर्जन 11 के साथ। और सामने ही हमें देखने को मिलता है T box lite. हमें कुछ पेपर वर्क भी मिलता है अलग अलग लैंग्वेजेस में। दो यूएसबी केबल्स मिलती हैं, जिनमें से एक केबल है टाइप सी टू सी और दूसरी है type C to A. T box lite देखने में काफी स्लीक है, बिल्कुल carlinkit 5.0 की तरह। इसकी बिल्ड क्वालिटी भी carlinkit के सभी डिवाइसेस की तरह बिल्कुल फैंटास्टिक है। काफी अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक मटेरियल यूज हुआ है इसमें भी। ये एक ही कलर ऑप्शन में आता है, जो है ये ब्लैक वाला। सामने की तरफ हम इसका ब्रांड लोगो देख सकते हैं, जिसमें लाइट्स भी चलती हैं अलग अलग कलर्स में, एंड हम उन्हें कस्टमाइज भी कर सकते हैं। लेफ्ट और राइट साइड में हमें कुछ नहीं मिलता। ऊपर की तरफ हमें एक टाइप सी पोर्ट मिलता है डिवाइस को पावर देने के लिए, और एक स्लॉट मिलता है माइक्रो एसडी कार्ड के लिए, जो ज्यादा से ज्यादा 512 जीबी तक सपोर्ट करता है। नीचे हमें एक टाइप ए पोर्ट मिलता है पेन ड्राइव या Dash Cam कनेक्ट करने के लिए, और एक छोटा सा बटन भी मिलता है जिसे प्रेस करने पे हम Android Auto and Apple CarPlay modes में स्विच कर सकते हैं। ये दोनों ही पोर्ट्स बेहद यूजफुल हैं, जिन्हें हम कुछ ही देर में देखेंगे। और पीछे की तरफ हम देख सकते हैं इसका model name, voltage values and इसका सीरियल नंबर भी। यहाँ मैं आपको इसके सभी फीचर्स दिखाने वाला हूँ। इसमें एक एक सौ GB के माइक्रो एसडी कार्ड को इंसर्ट करके। कनेक्शन एस्टैब्लिश करने के लिए अपनी गाड़ी के कंपैटिबल यूएसबी केबल के एक तरफ को डिवाइस में डाल लें और दूसरी तरफ को गाड़ी के यूएसबी पोर्ट में, और करीब 25 से 30 सेकंड्स के बाद आपको एक वार्निंग पेज दिखाई देगा स्क्रीन पे, जिसमें बेसिकली बताया गया है कि गाड़ी चलाते समय वीडियोस देखना सेफ नहीं है और हमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। हमेशा की तरह इस तरह की वीडियोस मेनली बनाई जाती है आपकी गाड़ी में बैठे को पैसेंजर्स के लिए, ताकि वो एंटरटेन रहें और ना कि उनके लिए जो एक्चुअली गाड़ी चला रहे होते हैं। हो सकता है कि डिवाइस पहली बार यूज करने में खुद से रीस्टार्ट भी हो जाए, जो बेसिकली आपकी गाड़ी की स्क्रीन साइज के हिसाब से ऑटोमेटिकली कैलिब्रेट करेगा। और हो गया, आपको भी अब अपनी स्क्रीन पे एक ऐसा ही यूजर इंटरफेस देखने को मिलना चाहिए है, जैसे कि हम यहाँ देख सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया, Tbox Lite उन गाड़ियों के साथ कंपैटिबल है जिनमें या तो वायर्ड Android Auto फंक्शनैलिटी है या तो वायर्ड CarPlay, या दोनों ही। मेरी गाड़ी दोनों के साथ ही कंपैटिबल है। तो अगर आपकी गाड़ी में वायर्ड एप्पल CarPlay का फीचर नहीं है तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है। एक बार डिवाइस आपकी गाड़ी से कनेक्ट हो जाए और आप इसके सामने की लाइट्स देख पाओ, अब आप इसके मोड को Android Auto में चेंज कर सकते हो। ध्यान रहे कि मोड चेंज करने के लिए डिवाइस का आपकी गाड़ी में कनेक्टेड होना जरूरी है। इस छोटे से बटन में जल रही ग्रीन लाइट ये डिनोट करता है कि फिलहाल ये डिवाइस एप्पल CarPlay मोड में है। मोड को Android Auto में चेंज करने से ये लाइट ग्रीन से ब्लू हो जाएगी। सिंपली किसी भी सिम इजेक्टर टूल से इस बटन को 2 से 3 सेकंड्स तक दबाए रखें और कुछ सेकंड्स के बाद हम गाड़ी की स्क्रीन पे CarPlay का लोगो गायब होता हुआ देख सकते हैं। और कुछ ही देर में हम देख सकते हैं कि अब Android Auto का आइकन हाईलाइट हो चुका है। मोड चेंज हो जाने के बाद एक सिमिलर स्टार्टअप पेज देख पाएंगे गाड़ी की स्क्रीन पे, बिल्कुल CarPlay मोड की तरह। यहाँ भी सभी कुछ CarPlay मोड की तरह काम करता है, इंक्लूडिंग सभी एप्स और उनकी फंक्शनैलिटीज भी। और वापस से एप्पल CarPlay मोड में स्विच करने के लिए सिंपली बताए हुए स्टेप्स को रिपीट करें। मैंने Tbox Lite को मेरी गाड़ी में ऑलरेडी सेटअप कर लिया था, जिसे मैं अब पिछले एक हफ्ते से टेस्ट कर रहा हूँ। इस डिवाइस का एक यूएसपी या यूनिक सेलिंग पॉइंट है इसमें दिया गया USB A पोर्ट, मतलब कि आप अपनी गाड़ी की स्क्रीन को एक एंटरटेनमेंट पावर हाउस बनाने के अलावा अब आप इसके साथ दिए गए USB A पोर्ट को यूज कर सकते हैं किसी भी डिवाइस से कनेक्ट करने के लिए, जैसे कि एक माउस, एक पेन ड्राइव ऑफलाइन वीडियोस देखने के लिए, या फिर एक Dash Cam भी, जो सच कहूँ तो काफी बढ़िया काम करता है, स्पेशली अगर आपकी गाड़ी में ज्यादा यूएसबी पोर्ट्स ना हो तो। मेरा फ्रंट Dash Cam 70mai Omni बिना किसी दिक्कत के काम कर रहा है, जिसको अब पावर मिलती है T-Box UHD के USB A पोर्ट से। और क्योंकि हम किसी पेन ड्राइव को इससे कनेक्ट करके आसानी से पर्सनल वीडियोस या मूवीज भी देख सकते हैं सामने स्क्रीन पे, ये फीचर आई थिंक कईयों को पसंद आने वाला है। फिजिकल डिवाइस पे आरजीबी लाइट्स की बात करें तो हमें सेटिंग्स में इनकी एम्बिएंट लाइट इफेक्ट्स को चेंज करने का भी ऑप्शन मिलता है, लेकिन मेरे हिसाब से ये सेटिंग्स काफी लिमिटेड है और मैं प्रेफर करूंगा कि फ्यूचर सॉफ्टवेयर अपडेट्स में ज्यादा कस्टमाइजेशन ऑप्शन देखने को मिले।
मेन मेन्यू में हमें एक साइड डॉक दिया गया है नीचे की तरफ, जहां हम देख सकते हैं time, status indicators, now playing buttons, recently opened apps और एक ऑप्शन भी डिवाइस की स्पीड को बढ़ाने के लिए सभी बैकग्राउंड टास्क को क्लोज करके। इसके ज्यादातर ऑप्शंस हम इस फ्लोटिंग विजेट के अंदर भी देख सकते हैं, जिसे हम स्क्रीन पे कहीं भी घुमा भी सकते हैं, जो ऑलमोस्ट हर ऐप के अंदर भी हमें देखने को मिलेगा। इसे हम स्क्रीन पे कहीं भी ड्रैग कर सकते हैं, जिसपे क्लिक करने पे हमें कुछ ऑप्शंस मिलते हैं, जिनमें से एक ऑप्शन है बैक बटन, जो मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लगा, क्योंकि हमें इसके पूरे इंटरफेस पे कोई भी बैक बटन नहीं मिलता, जो काफी अजीब सी बात है और कॉमन चीज भी है ऐसे एंड्रॉइड डिवाइसेस में। तो अगर आप किसी भी ऐप में फंस जाते हैं तो आपके पास बस बैक बटन के बिना सिर्फ होम पेज पे जाने का ही ऑप्शन बचता है, जो काफी इनकन्वीनियंट है। और हाँ, इंटरनेट एक्सेस पाने के लिए आप Tbox Lite के वाईफाई को ऑन कर सकते हो एंड किसी भी हॉटस्पॉट इनेबल्ड डिवाइस से इंटरनेट एक्सेस ले सकते हो। जैसे कि मैंने पहले कहा, हमें यहाँ ऑप्शन मिलता है अपने मोबाइल डिवाइस से वायरलेस Android Auto या वायरलेस एप्पल CarPlay चलाने का इस ऐप से, जिसका नाम है ऑटोकिट। आपको दिखाने के लिए मैं अभी अपना Samsung S24 Ultra connect कर लेता हूँ। कनेक्ट करने के लिए आपको अपने फोन में सिर्फ वाईफाई और ब्लूटूथ को ऑन कर लेना है और फोन को डिवाइस से पेयर कर लेना है। और ठीक ऐसे ही बड़ी आसानी से अब हमारे पास है वायरलेस Android Auto. इसमें सभी ऐप्स बिल्कुल वैसे ही काम करती हैं जैसे कि वायर्ड Android Auto में काम करती हैं और लेटेंसी भी कम से कम मिली मुझे टेस्टिंग में। आईफोन्स भी सिमिलर तरीके से ही कनेक्ट होंगे। यहाँ मैंने अपना आईफोन SE कनेक्ट किया हुआ है आपको दिखाने के लिए। चलिए जल्दी से Tbox Lite में दिए कुछ जरूरी ऐप्स की फंक्शनैलिटीज को चेक कर लेते हैं। इसमें सभी बेसिक फीचर्स अच्छे से काम करते हैं, जैसे ही किसी को कॉल लगाना या उठाना डायरेक्टली इसके साथ कनेक्टेड ब्लूटूथ डिवाइस को यूज करके। वीडियो स्ट्रीमिंग ऐप्स जैसे कि नेटफ्लिक्स या यूट्यूब भी बिल्कुल बढ़िया काम करती हैं, जो गाड़ी चलाते समय भी यूज कर सकते हैं, जो आपके साथ बैठे आपकी फैमिली के लिए एक फेवरेट एंटरटेनमेंट ऑप्शन होने वाला है। अगर आपके पास कोई भी पर्सनल वीडियो फाइल्स या मूवीज सेव्ड हैं आपके अपने मेमोरी कार्ड में, तो आप किसी भी ऐप को यूज करके उन्हें भी देख सकते हैं, ठीक वैसे ही जैसे हमने पेन ड्राइव लगाते समय देखा था। आप इसमें दिए गए फाइल मैनेजर को यूज करके अपनी सभी वीडियोस, म्यूजिक और फोटोज को अच्छे से सॉर्ट भी कर सकते हैं, या फिर ऐसी ही कोई और ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ, आप इस डिवाइस में कोई भी compatible app download and install कर सकते हो, या तो गूगल प्ले स्टोर से या तो फिर इनकी अपनी APK प्योर ऐप से भी। लेकिन डाउनलोड करने से पहले हमें सभी थर्ड पार्टी ऐप्स को इंस्टॉल करने की परमिशन को एनेबल करना होगा सेटिंग्स और फिर अदर सेटिंग्स में जाके। ध्यान रहे कि अगर ये डिसेबल्ड है तो आप कोई भी ऐप डाउनलोड या इंस्टॉल नहीं कर पाओगे। लेकिन अगर हम गूगल मैप जैसी नेविगेशन ऐप्स की बात करें तो मैं इस डिवाइस में जीपीएस फंक्शन को ऑन ही नहीं कर पाया और ये ऐप भी बहुत ही ज्यादा स्लो थी एंड हैंग भी हो रही थी। मुझे बार बार इस ऐप को रीस्टार्ट करना पड़ा। हो सकता है ये इशू सिर्फ मेरे डिवाइस में था, लेकिन मैंने एक्सपीरियंस किया तो मैंने बता दिया। लेकिन ये भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि हमें इसी का एक अच्छा खासा ऑल्टरनेटिव मेथड भी मिलता है, दोनों wireless Android Auto and wireless Apple CarPlay में। और ऑफकोर्स गूगल प्ले स्टोर बिल्कुल वैसे ही चलता है जैसे चलना चाहिए है, जिसमें हम वॉइस सर्च भी यूज कर सकते हैं। कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट सब कुछ ही काफी अच्छे से काम करता है कुछ ऐप्स को छोड़ के। मगर हाँ, इसमें एक लो परफॉर्मिंग चिपसेट की वजह से हम इस ऐप में और बाकी की काफी सारी ऐप्स में भी काफी ज्यादा डिले या लेटेंसी नोटिस कर सकते हैं। लेकिन इस डिवाइस के प्राइस को ध्यान में रखते हुए मुझे नहीं लगता कि ज्यादा लोगों को इसकी ऐसी ठीक ठाक परफॉर्मेंस से कोई दिक्कत होनी चाहिए है।
मैंने इसमें कुछ हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन यूटिलिटी ऐप्स को भी डाउनलोड और इंस्टॉल किया था। इनसे हम ये कंफर्म कर सकते हैं कि इस Tbox Lite में दो जीबी की ही रैम मिली है, चार कोर्स के प्रोसेसर के साथ और बत्तीस जीबी का इंटरनल मेमोरी भी है। एंड्रॉइड वर्जन टेन चल रहा है इसमें फिलहाल, जिसे हम आगे जाके अपग्रेड भी कर सकते हैं फोटा ऐप यूज करके, बिल्कुल टी बॉक्स प्लस, मैक्स और टी बॉक्स यूएचडी डिवाइसेस की तरह। हमें वाईफाई वर्जन फाइव मिलता है, ब्लूटूथ वर्जन फोर प्लस मिलता है, Allwinner का ए वन थर्टी थ्री चिपसेट जिसमें वन पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज का क्वाड कोर चिप है, और फाइनली करंट टेम्परेचर रीडिंग्स इस डिवाइस की और इसके सभी कंपोनेंट्स की भी। गेमिंग की बात करें तो हम बड़ी आसानी से किसी भी कंपैटिबल गेम को डाउनलोड, इंस्टॉल और खेल भी सकते हैं, जो ज्यादातर बच्चों के लिए बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है लंबे रोड ट्रिप्स में। और हाँ, इसमें सभी ऐप्स और गेम्स गाड़ी के स्पीकर्स को ही यूज करते हैं और उसका भी कंट्रोल आप ही के हाथों में होगा हमेशा, जिससे आपको गाड़ी चलाने में भी कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए। कंक्लूजन में Tbox Lite एक अच्छा डिवाइस है एंड आप इसको डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो अगर आप ऐसे किसी डिवाइस पे ज्यादा पैसे खर्च नहीं करना चाहते हो तो, या फिर तब भी अगर आप इसको मोस्टली गाड़ी चलाते समय अपने को पैसेंजर्स को एंटरटेन करने के लिए कोई भी वीडियो स्ट्रीमिंग ऐप्स को यूज करना चाहते हो तो। और ये ध्यान में रखते हुए कि ये डिवाइस carlinkit के बाकी एआई डिवाइसेस के कंपैरिजन में लगभग हाफ प्राइस पे अवेलेबल है, मैं इसे आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा। काफी अच्छी डील है ये। Tbox Lite को आप carlinkit की ऑफिशियल वेबसाइट से खरीद सकते हो। आप अपने रीजन के हिसाब से सही ऑप्शन को सेलेक्ट करना बिल्कुल ना भूलें। मेरा exclusive discount coupon HarryWT use करें बीस परसेंट का डिस्काउंट पाने के लिए carlinkit के सभी प्रोडक्ट्स पे। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है ये डिवाइस अवेलेबल है करीब सात हजार एक सौ रुपए का और मेरा डिस्काउंट कूपन यूज करने पे आपको भारी डिस्काउंट मिलेगा करीब चौदह सौ रुपए का। Tbox Lite के अलावा भी आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे कई सारी यूजफुल कार एक्सेसरीज भी देखने को मिलेंगे। रेफरेंस के लिए मेरा Tbox Lite मुझे करीब सात दिन में ही डिलीवर हो गया था बिना किसी दिक्कत के। और इसी के साथ हम पहुंच चुके हैं इस वीडियो के अंत पे। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। बाय।